नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री मोदी ने शायद ये तय कर लिया है कि चाहे वो पत्रकार हो या नेता, राष्ट्र विरोधी, भारत विरोधी और हिंदू विरोधी गतिविधियों में शामिल पत्रकारों को छोड़ा नहीं जाएगा, उनके दिन लदने वाले हैं। बड़ी खबर आई है, आपको याद होगा कुछ दिन पहले ये Abhisar Sharma, Prabir Purkayastha और इस तरह के तमाम ये जो चाइनीज चट्टे बट्टे हैं जो China के लिए बैटिंग करते हैं, दलाली करते हैं, देश विरोधी बातें करते हैं, उनके घर छापा पड़ा था, पूछताछ की गई थी। उसमें एक नया ट्विस्ट आया है। दरअसल जहां से इनकी फंडिंग हो रही थी, ये Neville Roy Singham जो China में छिपा बैठा हुआ है, उसके खिलाफ समन जारी किया गया है। उसकी डिटेल पे मैं आऊंगा, लेकिन कुछ और भी खुलासे हो रहे हैं। कोर्ट के अंदर कपिल सिब्बल Prabir Purkayastha इस NewsClick के मालिक के लिए बैटिंग कर रहे हैं और वहां पर एक से एक दलील दी जा रही है कि किसी तरीके से एन केन प्रकारेन इस चाइनीज दलाल को, इस वामपंथी पत्रकार को निकाल बाहर किया जाए। लेकिन ईडी का खेल कुछ और होने वाला है, उसकी भी डिटेल मैं आपको दूंगा। और इस बीच यह भी खबर आई है कि अमेरिका के अंदर इस Neville Roy Singham का नेटवर्क किस तरीके से जिहादियों के लिए, आतंकी हमास के लिए वहां प्रोटेस्ट की फंडिंग कर रहा है। कई सारी चीजें एक साथ हो रही है और इन सबको अगर मिलाया जाए तो आपको मालूम चलेगा हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी की बात करने वाले, सरकार से सवाल पूछने वाला ये जो पूरा गैंग है जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का चैंपियन खुद को बताता है, किस तरीके से इंटरनेशनल जिहाद और वामपंथी नेटवर्क का एक हिस्सा बना हुआ है, माल खाता है और China के द्वारा दिए गए पाठ को हिंदुस्तान की जनता में अपने वीडियो के जरिए, लेखों के जरिए, अखबार, मीडिया, टेलीविजन के जरिए लोगों में यहां बांटता है, लोगों के दिमाग को प्रदूषित करता है। क्या खबर आई है पहले ईडी के एक्शन के बारे में और मोदी सरकार के डिटर्मिनेशन के बारे में जो खबर आई है उसको जरा सुनिए। In what could further strain its already tense ties with India, China has been stonewalling summons issued by the Enforcement Directorate to Shanghai-based Neville Roy Singham to join investigation for allegedly funneling funds to media portal NewsClick. After Chinese authorities refused to serve summons issued to Singham last year, the ED has issued fresh summons and sent it through the Ministry of External Affairs to be served on him, seeking his presence here to record his statement on allegations about his running a Chinese influence operation in India. नया समन जारी किया गया। पिछली बार जब समन जारी किया गया था तो चीन ने मना कर दिया था कि नहीं, हम भेजेंगे नहीं। ईडी ने फिर किया है। बताया जा रहा है कि लेटर रोगेटरी वो भेज दिया गया है और चीन से दो दो हाथ करने को तैयार है। ये Neville Roy Singham, ये श्रीलंकाई मूल का व्यक्ति है, वामपंथी है और चाइना के प्रोपेगेंडा आर्म को यूरोप और अमेरिका में चलाने वाला शख्स है, लेकिन अभी छिप के बैठा हुआ है चीन के अंदर। उसे यह समन जारी किया गया है। और क्यों? क्योंकि न्यूज क्लिक के मसले में जो तथ्य, जो सबूत, जिस तरीके से फंडिंग इसने की और जिस हिसाब से ईमेल से इसका पूरा कच्चा चिट्ठा खुला है कि हिंदुस्तान में वो पैसे देकर कुछ दलालों को वो खरीद चुका था जो अपने आप को कहते थे भाई मैं पत्रकार हूं, और कई सारे पत्रकार उसके द्वारा दिए गए पैसे का इस्तेमाल भी कर रहे थे। और ये न्यूज क्लिक दलाली का अड्डा बना हुआ था, चीन से पैसे भी खा रहा था, Neville Roy Singham से पैसे भी ले रहा था, और उन पैसों को वो जिहादियों में, नक्सलियों में, आतंकवादियों में तथा कथित कई सारे एक्टिविस्टों में ये बांट रहा था। चोरी पकड़ी गई है। लेकिन पिछली बार जब 2021 में जब छापेमारी की गई थी तब हाईकोर्ट ने अरेस्ट करने से मना कर दिया था, लेकिन इस बार ईडी ने जब छापेमारी की और तमाम न्यूयॉर्क टाइम्स के इन्वेस्टिगेशन और इनके अपने इन्वेस्टिगेशन से जो सबूत मिले तो इनकी गिरफ्तारी हो गई, जेल के अंदर सड़ रहा है। अब ईडी क्या करना चाहती है आगे? ईडी के सोर्स क्या बता रहे हैं? The ED meanwhile has decided to seek custodial interrogation of NewsClick promoter Prabir Purkayastha, currently in judicial custody after he was arrested by Delhi police on charges of alleged anti-India activities. Purkayastha and NewsClick's HR head Amit Chakravarty were arrested on October 3rd under anti-terror law UAPA for running Chinese propaganda on the news portal. Sources said the agency will question Purkayastha in judicial custody for earlier denying any links to the Chinese Communist Party CPC और इट्स प्रोपेगेंडा विंग। ईडी पूछताछ करना चाह रही है कस्टडी में लेकर के, अभी जुडिशियल कस्टडी में जेल के अंदर, और उसको जेल से छुड़वाने के लिए कपिल सिब्बल कोर्ट गए थे। कोर्ट में वो कह रहे हैं कि भाई कोई गलती नहीं की है, सारा ट्रांजैक्शन जो है वो लीगल है, हमारी कंपनी है, बाहर से हमने एफडीआई लिया, एफडीआई जो है वो बाकायदा लीगल रूट से आया और सब कुछ लीगल है, तो हमें क्यों बंद किया जा रहा है? हमारे जो Prabir Purkayastha साहब हैं वो बहुत बड़े पत्रकार हैं, सब कुछ बंद कर दिया गया, ये इलीगल काम हो रहा है। हालांकि उनकी बात सुनी नहीं गई। लेकिन समस्या क्या है? समस्या यह है कि एक चाइनीज दलाल पकड़ा जाता है और देश के प्रबुद्ध पत्रकार, प्रबुद्ध क्या रहेंगे, खाक प्रबुद्ध इनको बनाया गया है कांग्रेस रिजीम के द्वारा। इन लोगों को एमिनेंस, इन लोगों को इज्जत बख्शी गई है कांग्रेस पार्टी की सरकारों के दौरान। ये सारे लोग इकट्ठा हो गए थे, आपको याद है, बहुत सारे जो बंदर की तरह उछलने वाले बड़े-बड़े पत्रकार यूट्यूब के ऊपर लाइव कर रहे थे, लाइव कर रहे थे कि हाय हाय फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की हत्या हो गई, डेमोक्रेसी हिंदुस्तान में खत्म हो गया, ये Prabir Purkayastha को पकड़ लिया गया। और ये Prabir Purkayastha है कौन? यार ये तो वामपंथी है, नोन पार्टी कार्डर है, ये रेड कार्ड होल्डर है, ये उसको देश के अंदर में पत्रकार बना देते हो भाई, खुल के सामने खेलो। ये कैमोफ्लेज करके लोगों के दिमाग को क्यों दूषित करते हो? प्रेस क्लब के अंदर तमाम तरह के ये जिहादी नक्सलाइट्स जो पत्रकार है नहीं, लेकिन फिर भी प्रेस क्लब के अंदर, और प्रेस क्लब ने खुली छूट दे दी कि हमारे प्रांगण में जो है इस चाइनीज दलाल को डिफेंड करने के लिए तुम प्रेस कॉन्फ्रेंस करो। ये तस्वीर देखिए कितने लोग जमा हुए थे, ये सब बड़े-बड़े प्रबुद्ध हैं। प्रबुद्ध क्या रहेंगे, ये सब माल के हिस्सेदार हैं, यही लग रहा है, इसलिए सब इकट्ठा हुए। अब कोर्ट से राहत नहीं, इधर से राहत नहीं, उधर से राहत नहीं, कहीं से नहीं कुछ हो पाता, लेकिन फिर एक वज्रपात हो गया। वज्रपात क्या हो गया? अमेरिका में भी इस Neville Roy Singham के खिलाफ, उसकी पत्नी के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। और अभी वहां जितने जो हमास के फेवर में, आतंकियों के फेवर में, हिंदुस्तान में भी बहुत सारे पत्रकार गए थे। अभी बहुत सारे लोग, वे प्रियंका वाड्रा को देखिए, कई सारे कांग्रेसी नेता को देखिए, और वो दलाल पत्रकारों को भी देखिए जो इजराइल के खिलाफ जहर उगल रहे हैं।
ये सब पकड़े गए हैं। अमेरिका में भी इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गया इन लोगों के खिलाफ। क्यों हुआ है वो खबर देखिए। The New York Times reported earlier this year that Singham and his activist wife are being probed also by US agencies for promoting Beijing's agenda, charges that he has contested. A recent report by the Free Press show that the couple provided the financial backing to pro-Palestine protests. Singham is the primary funder of the People's Forum. From 2017 to 2022, he has provided financial contribution worth 20.4 million US dollar. The details of the funding has been provided in the Public Disclosure Forum. Interestingly, the amount that Singham brought to the forum constitutes nearly the entire funding of the People's Forum. ये पीपल्स फोरम है, जैसे हिंदुस्तान में बहुत सारे फोरम इस तरह के वामपंथियों के। ये आजकल ये तस्वीर देखिए, पिछले बार 8 तारीख को इन लोगों ने वहां प्रोटेस्ट किया था, और ये जो दूसरी तस्वीर है वो कल प्रोटेस्ट होना है अमेरिका के अंदर। कौन करा रहा है ये? पीपुल्स फोरम। किसके समर्थन में? हमास के समर्थन में, इजराइल के खिलाफ। कौन लोग आएंगे? तारीख दिन कौन सा रखा है? जुम्मा के दिन, फ्राइडे है कल, फ्राइडे को प्रोटेस्ट रखा जाएगा। ये जिहादियों के लिए काम करने वाले ये लोग हैं। ये दुनिया में को अशांत करने वाला ये पूरा गैंग, चाहे वो नक्सली हो, चाहे वो वामपंथी हो, चाहे वो जिहादी हो, उनका एक पूरा नेटवर्क तैयार है। ये कल अमेरिका में बवाल पैदा करेंगे, जुम्मा का दिन तय किया है। अब ये जो पीपुल्स फोरम है जो वहां प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज कर रहा है, अब वहां फ्री प्रेस ने पूरा डाटा दिया है, खबर दी है कि ये तो ये Neville Roy Singham मतलब हमास के समर्थन में दुनिया भर में जहां जहां भी प्रोटेस्ट हो रहा है, ये सब चाइनीज दलाल सब हैं। हिंदुस्तान में भी देखिए जो कुछ हो रहा है, ये वही लोग हैं जो शाहीन बाग में नजर आ रहे थे, जो किसान आंदोलन में नजर आ रहे थे, जो खालिस्तानियों के साथ खड़े हैं, जो कश्मीर में आतंकवाद को समर्थन करते थे। यही गौतम नवलखा, Prabir Purkayastha, ये तमाम अपने आप को पत्रकार कहने वाले दलाल लोग, ये पूरा सर्कल तैयार हो रहा है और देश की जनता इन्हें पत्रकार समझती है। <laughs> समझती है भाई ये डेमोक्रेसी लाएंगे। भाई डेमोक्रेसी का शौक है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का शौक है, तो सबसे पहले जाओ चीन के खिलाफ स्टोरी करके दिखाओ। चीन में कोई डेमोक्रेसी नहीं है, वहां तो यह हालत है कि मंत्री अगर विरोध में कुछ बोल देता है शी जिनपिंग के तो गायब हो जाता है, पता नहीं कहां किस जगह पे उसे गायब कर दिया गया। तो ये सारी चीजें हो रही है और ये बिल्कुल सही बात है कि प्रधानमंत्री मोदी ने, मोदी सरकार ने ये अब तय कर लिया है कि कम व्हाट में चीन से दुश्मनी तो दुश्मनी, पाकिस्तान से दुश्मनी तो दुश्मनी, कनाडा से दुश्मनी तो दुश्मनी, दुनिया के किसी भी मुल्क से दुश्मनी हो तो हो, लेकिन ये जो गंद फैला हुआ, ये जो बीमारी है, ये जो सिकनेस है, जो हिंदुस्तान के अंदर सफेद चोगा पहन करके अपने आप को पत्रकार कह के, प्रोफेसर कह के, अपने आप को एक्टिविस्ट कह के, पॉलिटिकल लीडर्स कह के, ये हिंदुस्तान के अंदर ये जो गंदगी फैलाने का काम कर रहे हैं, इसको छोड़ा नहीं जा सकता। इट इज हाई टाइम देश की जनता को भी इस तरह के लोगों को पकड़ना चाहिए। ये हमास के नाम पर समर्थन करने वाले लोग, फिलिस्तीन फिलिस्तीन, और ये जो आतंकियों का समर्थन करने वाले, नक्सलियों का समर्थन करने वाले, देश की जनता को इनको पकड़ पकड़ के पूछना चाहिए, इनके सोशल मीडिया के अकाउंट पर जाकर के इनसे पूछा जाना चाहिए कि कितना माल खाए हो। 75 करोड़ से ज्यादा उल्टे पुल्टे पैसे इस न्यूज क्लिक के पास आए, वो भी Chinese agent Neville Roy Singham के द्वारा। और ये अपने आप को कह रहे हैं पत्रकार, सुप्रीम कोर्ट में कपिल सिब्बल जाकर के कह रहे हैं कि सब कुछ लीगल हुआ। भाई लीगल तरीके से तुम ड्रग लॉर्ड से पैसे ले लोगे, प्रोस्टिट्यूशन का रैकेट चलाने वाले लोगों से तुम लीगल तरीके से पैसे ले लोगे, ये कहोगे कि भाई कोई कानून को हमने तोड़ा नहीं। It is high time government must act, और देश की जनता को भी इस तरह के लोगों को सबक सिखाने का समय आ गया है। आप देखते रहिए Capital TV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।